जाएन दोस्तों चलिए आज हम कुरोना वाइरस पर बात करते हैं जैसे के देख रहे हैं गाउं साहर दिवास देश सभी में कोरोना वाइरस का भायव भाधा हुआ है और भारत इससे बचा नहीं है यहाँ वायरिस का प्रकोब बढ़ ही रहा है चलिए देखते हैं कोरोना वायरिस से कैसे बचा जाता है और कैसे इसको हम रोक सकते हैं कोरोना वायरिस को हम अपने दोस्तों सो और भीरभार के जगह से बचें थोड़ा दूर रहें और एक मीट्र के बेक्तियों से एक मीट्र की दूरी बनाए रखें अपने हाथों को कांटिन्यूस साबन से धूते रहें और साब सफाई क्या विश्य ध्यान दे इसमें बाहर का मांस मचली थोड़ा ना खाएं ठीक है दोस्तों अमेरिका रोस इटली जापान जैसे देश ने कोरोना वायरिस से बहुत भगवीत हुई है अग वहां पर डाक्टरों की संख्या अस्पितालों की संख्या इंडिया से बहुत बेतर है इस वहां पर तब भी बड़ा है अगर इंडिया में इसका पर कोब अगर नहीं रुका बढ़ता गया तो यहां बहुत ही बुरी हालात हो जाएगी क्योंकि यहां डाक्टरों की संख्या और अस्पितालों की संख्या बहुत कम है इसलिए दोस्तों कोरोना वायरोस को बहुत ही ध्यान से देखना और इसको समझना चाहिए और इससे बचना चाहिए कि हमारे देश में युवा बहुत ज्यादा है और देश सेवा करने के लिए ताप पर रहते हैं देश सेवा बार्डर से नहीं कि जाता है और अंदर हम अपने देश में अंदर रहे कर भी देश सेवा कर सकते हैं। देवस सेवा करने का मौका आज है। इवावारक से हाथ जोड के निवेदन है कि वह अब अपने देश के सेवा करें। 22 मार्च को आज है 22 मार्च को जनता कर्पु लगाया गया है इवावर्क से हम हाज और कने बेदन करता है कि वो इसमें सही योग करें और दोसरों को इस जानकारी को बताएं और लोगों को सलाह दें के थोड़ा भीड़ भाड लाके में ना जाएं ठीक है दोस्तों चलिए धन् झुटे करें दोस्तों टोस्तों को रःंच को जोस्तों को याद्ध धन्स जुटे कुटे को जुटे